Kutte Ne Honth Par Kata Lage 120 टाके। रोते हुए एक्ट्रेस ने बयां किया दर्द, बोली बर्बाद हो गया था मेरा चेहरा। Hey everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं sana Makbul के बारे में, जो कि इन दिनों Bigg Boss OTT 3 में नजर आ रही हैं। टेलीविजन एक्ट्रेस sana Makbul को Bigg Boss OTT season 3 में काफ़ी पसंद किया जा रहा है। वो अपने बेबाक अंदाज और चुलबुलेपन से सबका दिल जीत रही हैं। बाहर से खुश दिखने वाली सना अंदर से थोड़ी टूटी हुई भी हैं। शो में उन्होंने कंटेस्टेंट के सामने वो दर्द बयां किया जिसके बारे में शायद ही किसी को पता हो। सना कहती हैं, sana Makbul sana Makbul कैसे बनी, मेरे साथ बहुत सारी घटनाएं हुई हैं जिससे मेरी लाइफ बदल गई है। पैंडमिक में मेरा एक्सीडेंट हो गया था। एक्सीडेंट के बाद क्या हुआ, मैंने कैसे संघर्ष किया, मैं 9 महीने से संघर्ष कर रही थी। हर उस चीज़ से बाहर निकलने के लिए सना की बात सुनकर घरवाले शॉक्ड हो गए। रणबीर शौरी ने कहा कि ये बहुत ही भयानक था। एक्ट्रेस आगे कहती हैं कि मेरे होंठ पर कुत्ते ने काट लिया था, 120 टाँके थे मेरे लिप्स पर। आज भी मेरा दिल दुखता है, मैंने इसे ठीक करने के लिए बहुत कुछ किया, सोचकर मेरी रूह कांप जाती है। लिप्स फिलर्स कराने की कोशिश भी की, लेकिन मेरे लिप्स ने स्वीकार करना छोड़ दिया। बस अपनी लाइफ जियो, आपको पता नहीं है कब क्या हो जाए, आपके पास जीने के लिए कितने दिन हैं ये भी आपको नहीं पता है। सना की बात सुनकर सभी घर वाले इमोशनल हो गए। कृतिका और पायल ने कहा कि तुम बहुत सुंदर हो, तुम्हें कुछ कराने की ज़रूरत नहीं है। एक्ट्रेस की जर्नी उनके फैंस के लिए काफ़ी प्रेरणादायक है। लोग ये सुनने के बाद सना को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं और उनकी ये कहानी सुनकर उनके फैंस काफ़ी इमोशनल भी हुए। comment बॉक्स में सभी ने अपने इमोशंस बयां किया। वेल दोस्तों, आपको कैसी लगती हैं sana Makbul, comment बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अब तक Bigg Boss OTT 3 में आपका पसंदीदा कंटेस्टेंट कौन बन चुका है ये भी comment सेक्शन में लिख सकते हैं। बाकी ऐसी ही छोटी बड़ी अपडेट्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।